कानपुर दिहाद में करन की चपेट में आकर युवक गंबी रूप से जुलज गया आनन फानन में परीजन इलाज के लिए सरकारी अस्पताल ले गया जहां इलाज के दौरान युवक की मौत हो गई वहीं गटना की जानकारी मिलते ही मौके पर पुलिस पहुँच गई शब को कपजे मिले कर पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया गया है शिवली के बड़ाई पुर्वा गाउं में सुरेंद सोन कर घर के पंके सही कर रहा था इसी दौरान वक करन की चपेट में आ गया जब तक घर के अंदर मौझूद परिजन कुछ समझ पाते सुरेंद बुरी तरह जुलस गया घर आगे परिजन सुरेंद को सरकारी इस्पताल ले पहुँचे जहां पर डॉक्टर ने उसका इलाज शुरू कर दिया लेकिन इलाज के दौरान सुरेंद की मौत हो गई मौत की खबर सुनते ही घर में कोराम मच गया वहीं डॉक्टरों की सूचना पर मौके पर पहुँचे मैथा चौकी प्रबारी ने शब को पोस्टमॉटम के लिए बेज दिया है Bureau Report IPN